हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। आज हम आपके लिए रीडिंग लेकर आए हैं कि Third-party और आपके पर्सन के बीच क्या चल रहा है। ठीक है, जैसे हम हमेशा चेक करते हैं, पहले आपके लिए गाइडेंस, फिर उसके बाद में Third-party और आपके पर्सन के बीच क्या चल रहा है, फिर हम देखेंगे कि आपके पर्सन जो है वो आपके लिए क्या सोच रहे हैं। ठीक है, तो गाइज अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि please subscribe my channel, bell icon को प्रेस कर दीजिए ताकि सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और जो ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनको थैंक यू सो मच। और मैं बताना चाहूँगी, अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो आप जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप नंबर मिल जाएंगे, आप कॉल ना करें, व्हाट्सअप करें और या मेल आईडी भी कर सकती हैं, दोनों ही दिए हुए हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर आपके लिए मैं गाइडेंस देख रही हूँ, तो यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आपको गॉड को सरेंडर करने की ज़रूरत है। अभी परेशान हो रहे हैं, आपके बस की बात नहीं रही है, किसी भी सिचुएशन को हैंडल करना आपके बस की बात नहीं है, तो आप अपने गॉड को सरेंडर कर दीजिए, फिर आप उनके ऊपर छोड़ दीजिए कि फिर वो अपने हिसाब से ही परिस्थिति को जो है वो देख लेंगे, संभाल लेंगे। इसलिए आपको गॉड को सरेंडर कर देना है। ठीक है, अपने आप को गॉड को सरेंडर करने की जरूरत है। रूहानी गुट समूह, रूहानी समूह से कोई व्यक्ति अगर आपकी मदद करने की कोशिश करे तो उसे स्वीकार कीजिए। ठीक है, अगर आपके आसपास के कोई व्यक्ति आपकी मदद करने की कोशिश करे तो आप उसको जरूर एक्सेप्ट करें। यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि आप अकेले नहीं हैं, चाहे आपके जॉब करियर से लेकर के करें, चाहे आपके रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम्स आ रही है उसके लिए लेकर करें, चाहे जैसे भी वो मदद करें, तो आपको उनकी मदद को ना नहीं कहना है और गॉड को सरेंडर कर दीजिए, अपने आप सिचुएशन बेटर हो जाएगी। आप अकेले नहीं हैं। आप बहुत ही उदास होकर के रोते होंगे, फिर बैठकर बहुत ज़्यादा सोचते होंगे कि मेरे बस की बात नहीं है, अब मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरी लाइफ में तो कभी कुछ अच्छा होता ही नहीं है, मैं तो दस साल हो गए, पंद्रह साल हो गए, आठ साल हो गए, छः साल हो गए, दो साल हो गए, मैं बहुत दुखी हूँ अपनी लाइफ से। लेकिन आप अकेले नहीं हैं। यूनिवर्स ये कह रहा है कि आप घबराएं नहीं, आप टेंशन ना लें, आपके साथ कोई नहीं है तो मैं हमेशा आपके साथ रहता हूँ। आप हमेशा से ही मेरे बच्चे हैं और रहेंगे भी, तो मैं हमेशा हर परिस्थिति में मैं आपके साथ रहता हूँ। आप दुख में रहते हैं तो भी मैं आपके साथ हूँ, आप खुश रहते हैं तो भी मैं आपके साथ हूँ। तो आपको अकेला तो फील करना ही नहीं है। ये यूनिवर्स के द्वारा आपको मैसेज दिया जा रहा है।
देखिए इस टाइम जो है कुछ करने का है, एक्शन लेने का है, ठीक है। एडजस्टमेंट आपके लिए ज़रूरी है, आप अपने रिलेशनशिप में एडजस्टमेंट करके चलिए, ये कहा जा रहा है। एक्शन लेने का टाइम है, यहाँ पर एनर्जी को बैलेंस करते हुए एक्शन लेना है और आगे बढ़ना है अपनी लाइफ में, ठीक है। चलिए आपके रिलेशनशिप के लिए और आपके लिए क्या मैसेज आ रहा है यूनिवर्स की तरफ से, तो साइकिक टैरो से हम देख लेते हैं कि रीड कर लेते हैं आपके भविष्य के बारे में और क्या आ रहा है आपके लिए मैसेज। ये कार्ड अपने आप निकल रहा है। देखिए खुशी आएंगी आपकी लाइफ में। आपको अपने हार्ट चक्रा को एक्टिवेट करना है, या कुछ लोगों का हार्ट चक्रा जो है एक्टिवेट हो रहा होगा, ठीक है, फील कर पा रहा होगा अपने Partner की एनर्जी को, रिसीव कर पा रहा होगा। टेम्पटेशन, कोई लालच दे सकता है, लालच से दूर रहिए, लालची व्यक्ति से हमेशा दूर रहें, लालच से दूर रहें। पेशेंस, पेशेंस रख के आगे बढ़िए, सब कुछ आपकी लाइफ में बेटर हो जाएगा। अगर आप ज़्यादा जल्दबाजी करेंगे तो भी चीज़ें अपने टाइम पर ही अनफोल्ड होंगी, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट्स एंड डिफीट्स, आपको बहुत ज़्यादा ऐसा महसूस होता होगा कि हर कोई मुझे धोखा देकर चला जाता है, हर कोई मुझे चीट करता है, मैं बहुत परेशान हो चुका हूँ या हो चुकी हूँ। लेकिन आप ये ना सोचें, क्योंकि मैंने बताया था गॉड आपके साथ में है, ठीक है। आप नाराज़ ना हो, उदास ना हो। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि सोलर प्लेक्सस चक्रा जो है आपका एक्टिवेट करने की ज़रूरत है, हार्ट चक्रा भी है वो एक्टिवेट करने की ज़रूरत है, ठीक है। और यहाँ पर ये भी कहा जा रहा है कि अगर आप जो है बेबी कंसीव करना चाहते हैं तो ये यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि बेस्ट टाइम है ये। इमोशनल लॉस, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल लॉस फील करते होंगे और यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आपको ट्रिपल फाइव दिखते होंगे, फाइव फाइव दिखते होंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको ट्रिपल थ्री दिखते होंगे, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आप वाइजली आगे बढ़िए। आप इमोशनली लॉस फील करेंगे तो आप कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में स्टक हो जाएंगे, आप डिफीटेड फील करेंगे तो आप रुक जाएंगे, फिर आपकी लाइफ स्टक हो जाएगी। इसलिए ये कहा जा रहा है कि पेशेंस रख करके आप आगे बढ़िए, ठीक है। वाइजली आप अपना रास्ता चुन लीजिए किस रास्ते पर आपको चलना है, ठीक है। फिर देखेंगे कि बॉटम ऑफ the deck है विक्ट्री एंड सक्सेस आपको ही मिलेगी। Very nice guys, victory and success आपको देखने को मिलेगी अपनी लाइफ में, लेकिन आपको अपने सोलर प्लेक्सस चक्रा पर वर्क करना है। चलिए अभी हम देखते हैं Third-party और आपके पर्सन के बीच क्या चल रहा है। Third-party और आपके पर्सन के बीच क्या चल रहा है।
Trick देखिए यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन जो है थर्ड पार्टी में फंसे हुए हैं, तो बहुत ही कंफ्यूजन की स्टेट में है। थर्ड पार्टी उनको बहुत ज़्यादा चाहती है, अभी तक उनकी चाहत कम नहीं हुई है थर्ड पार्टी की, जो अदर पर्सन के साथ फंसे हुए हैं फैमिली के अलावा। वो लेडी जो है, लेडी है या जेंट्स, जिनसे भी आपके पर्सन डील कर रहे हैं, आपके पर्सन मेल फीमेल कोई भी हो सकती हैं, तो उनकी चाहत अभी तक कम नहीं हुई है। वो उनको और चाहिए, और चाहिए, हर चीज़, फाइनेंस भी चाहिए उनको, उनको प्यार भी चाहिए। अभी तक उनका जो है अंदर से भरा नहीं है। मतलब कहने का ये है कि उनकी जो प्यास है ना वो बुझी नहीं है अभी तक, मतलब किसी चीज़ को पाने की, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन जो हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं कि इसको मैं शांत नहीं कर सकता हूँ। फाइनेंस को लेकर के भी डिमांड करती होगी, प्यार को लेकर के भी डिमांड करती होगी, तो आपके पर्सन वहाँ पर बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो अपने आप में जैसे कहीं खोने लगे हैं, उनको ऐसा लगता है कि मैं कहीं गुम होता जा रहा हूँ, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा एनर्जी सक्कर लग रहे हैं, ऐसा भी वो सोच रहे हैं। क्योंकि पहले पहले तो इंजॉय करते हैं लोग, और फिर जब वो देती है तो फिर लेती भी है थर्ड पार्टी, ठीक है। तो जितना देगी उतना लेगी भी, वसूल भी करेगी। तो जब तक दे रही थी तब तक तो आपके पर्सन को बहुत अच्छी लग रही थी, लेकिन अभी वो डिमांड कर रही है आपके पर्सन से तो वो बुरी लग रही है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि वो थर्ड पार्टी trick पे trick, trick पे trick चले जा रही है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि जाल बुनती रहती है आपके पर्सन के खिलाफ, बहाने ढूंढती रहती है आपके पर्सन को ब्लैकमेल करने के, आपके पर्सन को ब्लैकमेल करने के बहाने ढूंढती रहती है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो नई नई योजनाएं बनाती, नई नई प्लानिंग करती है कि किसी तरह से इसको फंसाया जाए, किसी तरह से। देखिए पीछे से भी कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रही है, आगे भी बात हो रही है, लेकिन पीछे कुछ हलचल हो रही है, कुछ और ही चल रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन की पीठ के पीछे साजिशें रची जा रही हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और वो अदर पर्सन के साथ फंसे हुए हैं, वहाँ पर वो बंदा जो है इनको छोड़ना ही नहीं चाहता है, लेकिन आपके पर्सन ऐसा चाहते हैं कि मुझे छोड़ना चाहिए इस पर्सन को, ठीक है। और वो कहते हैं कि आप मेरे ऊपर ट्रस्ट करके तो देखिए, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी या कर दूंगा, ठीक है। अब वो किसी बाबा के पास भी जा रही है, देखिए वो किसी बाबा के पास जाती है कि इसको किसी तरह से कंट्रोल करिए, इसको बाबा ये तो मेरे हाथ से निकलता जा रहा है, मैं क्या करूं, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अब ये किसकी एनर्जी है मुझे नहीं पता किसकी एनर्जी है, कल को कमेंट करें या आप जो है कमेंट करें रीडिंग पढ़ते पढ़ते, तो प्लीज़ ऐसा ना करें क्योंकि मुझे नहीं पता ये किसकी एनर्जी पिक हुई है, ठीक है। यहाँ पर जो भी एनर्जी पिक होती है उसी के अकॉर्डिंग मैं बताती हूँ।
और यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि वो किसी बाबा से जो है वो कुछ पूछने गई है, कुछ मंत्र तंत्र का सहारा लेने की कोशिश कर रही है और वो बाबा कह रहे हैं कि आप मुझ पर फेथ रखिए, आप मुझ पर ट्रस्ट रखिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा, जैसा मैं कहता हूँ वैसे करते जाइए। और वो कह रही कि ठीक है, जैसा आप कहते वैसा करूँगा, आप ये ले जाइए, कुछ वो मंत्र वंत्र दे रहे हैं, कुछ धुनी वगैरह दे रहे हैं, आप इनको करिए और फिर देखिए, फिर कमाल ही कमाल होंगे। तो आपके पर्सन इसी वजह से जो है कंफ्यूजन स्टेट में आ रहे हैं कि मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो असर आपके पर्सन के ऊपर हो रहा है ब्लैक मैजिक का। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है जैसे कोई बंदा यहाँ पर आत्मा टाइप की दिखाई दे रही है, वाइट वाइट, और उनको जकड़े हुए है। उनको ऐसा लगता है कि किसी ने मुझे जकड़ रखा है, वो कोई मुझे छोड़ नहीं रहा है, मैं यहाँ से निकलना चाहता हूँ, मैं यहाँ से सब कुछ रिलीज करना चाहता हूँ। देखिए, लेकिन आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि कोई मुझे पकड़ रहा है, कोई मुझे वापस खींच रहा है। और ये शमशान का जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर जादू टोना देख सकते हैं आप, और यहाँ पर ये बाबा देख सकते हैं। तो आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें मुझे वापस खींच रही हैं, मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ, रिलीज करना चाहता हूँ इन चीज़ों को, लेकिन कोई चीज़ मुझे अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है, अपनी तरफ खींच रही है, ठीक है। और मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि थर्ड पार्टी जो है उनके फाइनेंस के लिए सब कुछ कर रही है, उनके पास अबंडेंस है, पैसा बहुत ज़्यादा है आपके पर्सन के पास में, ठीक है। इसी वजह से वो देखिए उसकी नज़र, कितने लोगों की नज़र इसके फाइनेंस पर है, आपके पर्सन के फाइनेंस पर। देखिए यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी कितने लोगों की नज़र है कि इस फाइनेंस से हमारा घर बन जाएगा, हमारी लाइफ स्मूथली चलेगी, और इस फाइनेंस की वजह से जो है वो थर्ड पार्टी ये कदम उठा रही है। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन वहाँ से निकलने की कोशिश कर रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि उनको अभी वहाँ पर बहुत ही बुरा लगने लग गया कि इसकी तो भूख कभी शांति नहीं होती किसी चीज़ को लेकर के भी। तो वो बाबा का सहारा ले रही है, ब्लैक मैजिक करने की कोशिश कर रही है। यहाँ पर ये भी कह रही है कि मैं आपके साथ में कभी भी बुरा नहीं कर सकती हूँ, कभी बुरा नहीं कर सकती, आप अब मुझ पर ट्रस्ट रखिए, ट्रस्ट के साथ में आगे बढ़िए और मुझे जो चाहिए वो आप देते जाइए, और फिर देखना कमाल ही कमाल होगा आपकी लाइफ में और मेरी लाइफ में। लेकिन यहाँ पर कुछ गड़बड़ मुझे दिखाई दे रही है कि वो ब्लैक मैजिक का जो सहारा ले रही है और trick चल रही है अपनी, ताकि इसको कंट्रोल किया जाए। और आपके पर्सन जो है, हो सकता है कुछ लोगों के पर्सन ट्विन फ्लेम जर्नी पर भी हों, तो वो अपने खोए हुए पार्ट को डिस्कवर करने की कोशिश में लगे हुए हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि उनको लगता है कि मैं अकेला पड़ गया हूँ, मैं खाली खाली सा हूँ, मेरा पार्ट आधा गायब है, यानी कि डिवाइन मैस्कुलिन है या फेमिनाइन है, तो उनका जो अदर हाफ पार्ट है, बेटर हाफ जो है उनके, यानी कि आप मेरे व्यूअर्स, वो उनके पास नहीं है, तो इसलिए उनको बहुत ही खाली खाली सा फील हो रहा है और वो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस कि वो अपने आप में, में जो है बिजी रहने की कोशिश करती हैं, अपने आप को बिजी रखने की कोशिश करती हैं ताकि ये पर्सन जो है उनको ज़्यादा इफेक्ट ना कर पाए। लेकिन यहाँ पर ये पर्सन जो है अपनी चाल पर चाल चला जा रहा है, चाल पर चाल चला जा रहा है या चली जा रही है। यहाँ पर मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि कंप्लेन पे कंप्लेन किए जा रहे हैं कि वो बैठ जाती होगी कि मेरे तकलीफ हो गई है, मेरे पैरों में दर्द हो रहा है, मेरे से ये काम नहीं हो रहा, प्लीज़ मेरा ये काम कर दो, प्लीज़ मेरा वो काम कर दो, ठीक है। तो इस तरह से मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा ब्लैकमेल किया जा रहा है, और ये किस वजह से हो सकता है, उनके ऊपर ब्लैक मैजिक किया गया है, इसी वजह से जो चाहती है वही करवाती है उससे, ठीक है। और आपके पर्सन उनके आगे पीछे घूम रहे हैं, लेकिन जब कभी-कभी उनको थोड़े-थोड़े जो है ये उनके माइंड में एहसास होता है कि ये सब गलत हो रहा है, ये तेरे साथ गलत हो रहा है, तो वो रिलीज करने की कोशिश करती हैं। तो यहाँ पर फिर से जो है कंफ्यूजन की स्टेट में आ जाती है, वो कुछ ना कुछ पिला देती होगी उनको, कुछ ना कुछ तंत्र मंत्र का जो सहारा लेकर के फिर उनको जो है उसी चक्कर में डाल देती है। थोड़ा बहुत असर खत्म होता है क्योंकि आप मेरे व्यूअर्स उनको पॉजिटिव अफर्मेशन भेज रही हैं, आप मेरे व्यूअर्स जो है अपना इनर वर्क कर रही हैं, तो उसका असर आपके पर्सन पर जब थोड़े बहुत टाइम के बाद में होता है, मतलब जो उसके मंत्र का काफ़ी टाइम हो जाता है तब, लेकिन फिर वो कुछ ना कुछ समझ आती है इशारे उनके कि ये सब क्या कर रहा है, ये सब इसके माइंड में चेंज आ रही है, इसकी बातें जो है मुझे चेंज चेंज लग रही हैं। तो वो थर्ड पार्टी फिर से अपनी कोई trick चलती है और आपके पर्सन को जो है फिर से उसी जो है एनर्जी में बांध देती है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि बहुत ही रहस्यमय है ये थर्ड पार्टी, जो अदर पर्सन है वो बहुत ज़्यादा trick चल रही है और बहुत कंट्रोल कर रही है। अब मैं फैमिली की बात करूँ कि जिनके पर्सन फैमिली में फंसे हुए हैं वो पता है कैसे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं कि आपके पर्सन वहाँ से रिलीज करना चाहते हैं, उनको छोड़ना चाहते हैं, वो आपकी तरफ आना चाहते हैं, अपने खोए हुए हिस्से को वो पाना चाहते हैं, डिवाइन काउंटर पार्ट हैं आप उनके, तो इसीलिए और उनको छोड़ करके वो आपकी तरफ आना चाहते हैं। और अगर आप जो सोलमेट जर्नी पर हैं तो भी वो आपकी तरफ आना चाहते हैं। और मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो अभी आपके साथ में जो है अभी तक जितना भी बुरा किया था, आपको टॉर्चर किया था, आपको मैनिपुलेट किया था, आपको घर से निकाला था, आपको फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजरना पड़ा था, तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो अभी आपको जो है सपोर्ट करना चाहती हैं। कहीं ना कहीं उनकी आंखें खुलने लगी हैं, लेकिन वो पता क्या करती है फैमिली मेम्बर्स, यहाँ पर उनकी मदर का इशू ज़्यादा लग रहा है मुझे। मदर जो है उनकी लाइफ को बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रही है। उनकी मदर जो है वो नहीं चाहती कि आप दोनों की लाइफ जो है स्मूथली चले या उसमें खुशियाँ आए, तो वो अपना इफेक्ट डाल रही है आपके पर्सन की लाइफ पर और आपके पर्सन को ब्लैकमेल कर रही है। किस वजह से कि मेरे को तकलीफ हो रही है, मेरे पैरों में दर्द है, मेरे जोड़ों में दर्द है, मेरे घुटनों में दर्द है, मेरी आंखों से मुझे कम दिखने लग गए हैं, तुम्हारा ही तो सहारा है, तुम चले जाओगे तो मेरा कौन है, ठीक है। और मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो और भी बहाने बनाती है कि मेरे को सर में पेन हो रहा है, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, अब मैं जो चारपाई ले लूँगी तो फिर मेरा काम कौन करेगा, आप ही तो मेरे बेटे हो या बेटी हो, तुम्हारे सिवा मेरा है भी कौन। इस तरह से वो आपके पर्सन को जो है ब्लैकमेल कर रही है और trick पे trick चल रही है। लोग आपके पर्सन को परेशानी में डाल रहे हैं और आपके पर्सन को समझ में नहीं आ रहा है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन स्टेट में मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, ऐसा मैं यहाँ पर देख रही हूँ। चलिए और देखते हैं कार्ड। और आप मेरे व्यूअर्स यहाँ पर परेशान हो रहे हैं और वो जो है आपके पर्सन को कंट्रोल करने की सोचते रहते हैं किस तरह से किया जाए। पॉलिटिक्स खेली जा रही है, पॉलिटिक्स बहुत तगड़ी खेली जा रही है यहाँ पर। मैंने बताया यहाँ पर ब्लैक मैजिक का सहारा लिया जा रहा है, आपके पर्सन को कंफ्यूजन में डाला जा रहा है। देखिए ये देखिए, उनको समझ ही नहीं आता है कि मैं कर क्या रहा हूँ, उनको जो है समझ ही नहीं आ रहा है कि ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ में, कंफ्यूज हो रहे हैं, कंफ्यूजन की स्टेट में डाल दिया उनको, पॉलिटिक्स चल, चल रहे हैं वो लोग, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, मुखौटा पहन करके और वो पागल बना रहे हैं आपके पर्सन को, और आपके पर्सन बहुत ज़्यादा रो रहे हैं, आइसोलेशन में जाते हैं या अकेला रहना पसंद करते हैं और बहुत ज़्यादा उदास हैं, बहुत ज़्यादा रो रहे हैं, आंसू निकल रहे हैं, और थर्ड पार्टी जो है उधर से कंट्रोल करे जा रही है, पॉलिटिक्स पे पॉलिटिक्स रचे जा रही है, ठीक है। इस तरह से मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि थर्ड पार्टी जो है वो पॉलिटिक्स खेल रही है आपके पर्सन के साथ में। आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, बहुत ज़्यादा रोना आ रहा है कि ये लोग मेरे को निकलने क्यों नहीं देते हैं, ये लोग मुझे क्यों फंसाने के चक्कर में हैं, ये लोग क्यों मेरे साथ ऐसा कर रहे हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। देखिए कंट्रोल कंट्रोल। तो अभी हम देखते हैं कि आपके पर्सन जो हैं आपको लेकर क्या सोच रहे हैं। चलिए देख लेते हैं आपके पर्सन आपके लिए क्या सोच रहे हैं, क्या एक्शन लेंगे वो, क्या उनका एक्शन होगा। बॉटम ऑफ the deck है लवर, वेरी नाइस गाइस। तो गाइज मैं देखूं कि आपके पर्सन की क्या एनर्जी है आपके लिए, क्या वो एक्शन लेंगे। तो यहाँ पर मुझे जो कार्ड दिखाई दे रहे हैं, पहले मैं आपके पर्सन के साइन बता देना चाहती हूँ। यहाँ पर मुझे बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस हो सकते हैं आपके पर्सन, या तो जेमिनी हो सकते हैं या लिब्रा हो सकते हैं या फिर एक्वेरियस भी हो सकते हैं। यहाँ पर मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि हो सकता है आपके पर्सन जो है उनके सन मून वीनस साइन जो है एरीज, लियो, सजिटेरियस भी हो सकती हैं, ठीक है, यानी कि साइज हो सकती है उनके जो है सन साइन या मून साइन। और मुझे यहाँ पर जो है पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो भी दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पर मुझे ज़्यादातर तो ज़्यादा वाइब्स आ रही हैं, हो सकती है आपके पर्सन लिब्रा हो सकते हैं, ठीक है, या एक्वेरियस हो सकती हैं, और यहाँ पर टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न हो सकते हैं, ठीक है, और पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो। यानी कि कहने का मतलब है कि सारे के सारे साइन यहाँ पर मौजूद हैं, ठीक है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग तो यहाँ पर मुझे वाइब्स आ रही है कि जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस हो सकते हैं या फिर टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी हो सकती हैं, ठीक है।
जेमिनाई भी हो सकते हैं यहाँ पर मोस्टली जो है, मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि हो सकता है कि कुछ लोगों के बर्थ चार्ट में जेमिनाई बहुत ही स्ट्रांग हो, यानी कि हो सकता है उनका सन या मून साइन भी हो सकता है। यहाँ पर मैं ये भी देख पा रही हूँ कि आप दोनों में स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है। देखिए गाइस, बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपका रिलेशनशिप डिवाइनली गाइडेड है। और एक मैं बता देना चाहती हूँ कि हाथ में भी अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर एक लाइन होती ऐसे, ये डिवाइनली गाइडेड को दिखाता है कि आपका ये जो जन्म है ना, इसमें डिवाइन ने आपको सपोर्ट करने की ठानी है कि जो भी आपके कर्मास पूरे करने हैं ना, उसमें हम आपकी हेल्प करेंगे, एंजल्स आपकी हेल्प करेंगे। तो ये डिवाइनली गाइडेड को दिखाता है, ठीक है। तो आपका रिलेशनशिप जो है डिवाइनली गाइडेड है। यहाँ पर ध्यान रखना, अट्रैक्शन अटैचमेंट आप लोगों में इतना ज़्यादा है कि अगर आप लोगों की लड़ाई भी हो जाती होगी तब भी अगर आप दो दिन बाद या एक उसी दिन भी सुबह अगर लड़ाई हुई है, शाम को आप उनके लिए कुछ फील करते हैं, आपको इतना हर्ट नहीं होता है। या एक दो दिन अगर आपको बहुत ज़्यादा उन्होंने खरी खोटी सुनाई है तो एक दो दिन हर्ट होगा, लेकिन तीसरे दिन चौथे दिन आप उनके बारे में बहुत ज़्यादा फील करेंगे, आप खाली खाली फील करेंगे, अकेलापन फील करेंगे। ऐसा मुझे यहाँ पर वाइब्स आ रही हैं कि अट्रैक्शन अटैचमेंट आप लोगों का बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि एक पर्सन जो है वो बहुत ही स्पिरिचुअलिटी की तरफ आगे बढ़ेगा और यहाँ पर मुझे दूसरा ये दिखाई दे रहा है कि वो मेटलिस्टिक चीज़ों में ज़्यादा ध्यान देगा। तो आप अगर ऐसे हैं तो देखिए आपकी लाइफ में जो है जो भी हो रहा है वो डिवाइन की मर्जी से हो रहा है, क्योंकि आपके कर्मास थे इसी की वजह से कि जिनके साथ भी आपकी लड़ाई झगड़े होती हैं, चाहे फैमिली मेंबर्स हैं चाहे अदर पर्सन है। यहाँ पर मैं बताना चाहूंगी, ज़्यादा तो मुझे फैमिली की ही वाइब्स आ रही हैं यहाँ पर, तो उनके साथ में अगर आपके आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं, ठीक है, आपकी सास के साथ में, ससुर के साथ में या ननद के साथ में, जेठ देवर के साथ में, तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो आपके पास्ट कर्माज हैं जिसके वजह से वो आपको ऐसी फैमिली मिली है। आप उनको ब्लेम ना करें। यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आपको उनको ब्लेम नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो आपको मुझे यहाँ पर पाइल में बहुत ही दुख दिखाई दे रहा है, तो ये जो दुख मिलना था ना गाइज, बुरा मत मानना मेरी बात का, कुछ लोग कह देते हैं कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट बोलते हैं, बहुत ज़्यादा हार्श वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। तो गाइज मैं बताना चाहूंगी कि कुछ लोगों को शुगर कोटिंग करनी आती है, पर पता नहीं मेरे से होती नहीं है। मैं कोशिश तो करती हूँ पर मेरे से होती नहीं है। यहाँ पर बताना चाहूंगी कि आपके इन कार्ड्स में मुझे दुख नजर आ रहा है, तो ये दुख क्यों है? ये आपके कहीं ना कहीं पास्ट कर्माज हैं जिसकी वजह से ये आपको दुख मिला है। अगर आप इसको एक्सेप्ट करते हैं तो भी, अगर आप इसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो भी ठीक है, क्योंकि अगर आप किसी को ब्लेम करने हैं तो ब्लेम करना बेकार है। हालांकि जब आपके अंदर जो है अवेयरनेस आएगी तब तक काफी देर हो चुकी होगी और अभी आप उनको ब्लेम कर रहे हैं कि भाई उन्होंने मेरे साथ ऐसा किया, मेरे Partner ने मेरे साथ ऐसा किया, मेरी फैमिली ने मेरे साथ ऐसा किया। लेकिन जैसे जैसे आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ेंगे तो आपके अंदर अवेयरनेस आएगी और आपको पता चल जाएगा कि ये मेरा किस कर्म का फल मुझे मिल रहा है, यानी कि पास्ट में मैंने उनके साथ में क्या बुरा कर किया था। आप अपने अंदर झांकेंगे, अपने इंट्यूशन की सुनेंगे और आप जितना गॉड से जुड़ेंगे, जितना आप मेडिटेशन करेंगे, उतना ही आपको क्लियरिटी मिलती चली जाएगी। आप क्वेश्चन करिए जब मेडिटेशन करते हैं कि ये मुझे किस कर्म का फल मिल रहा है, तो जरूर आपको डिवाइन दिखाएगा। लेकिन एक दिन में कुछ नहीं होता है, बहुत टाइम लग जाता है इन चीजों को जानने में, ठीक है। तो मैं बताना चाहूंगी, देखिए मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगी, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन जो है बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा दुखी हो रहे हैं। उन्होंने हो सकता है कि पास्ट में आपके साथ में आने की कोशिश की हो, रिस्क लिया हो कि मुझे आगे अपनी लाइफ को ले जाना है, थोड़ा थोड़ा सुधार करने की कोशिश की हो, लेकिन अचानक से आपकी लाइफ ने यू टर्न लिया और अचानक से आपकी लाइफ में टावर आया। और मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि फैमिली का झगड़ा हुआ आपके साथ में, मेरे व्यूवर्स के साथ में बहुत ज़बरदस्त झगड़ा हुआ और उस झगड़े में आपकी फैमिली ने और आपके पर्सन ने मिलकर के और गर्म जोशी में आपको घर से निकाल दिया। मुझे यहाँ पर जो वाइब्स आ रही हैं वही मैं बता रही हूँ, जो कार्ड बता रही हैं। आपको रेजोनेट होता है तो देख लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए, ठीक है। और गाइज मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि उनकी फैमिली ने और आपके पर्सन ने मिलकर के जो है हार्श वर्ड का इस्तेमाल किया। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि बहुत ज़्यादा हार्श वर्ड का इस्तेमाल हुआ था आप लोगों के बीच में। और मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि आपको काफ़ी फाइनेंशियली क्राइसिस से गुजरना पड़ा था, आप बहुत पेन में थे, आपको हर चीज़ के लिए जो है तरसना पड़ा। हो सकता है कि आपके पास उस टाइम एक कौड़ी भी ना हो, ठीक है, और आपको उससे बहुत मुश्किल से निकलना पड़ा, उस परेशानी से, उस जो है सिचुएशन से। तो उसके बाद में आपने जो है अपने अंदर चेंज लाने शुरू कर दिए। आप उसके बाद में काफ़ी बदल गए। पहले आप अपने पर्सन के साथ हो सकता है कि सभी बातें शेयर करते हो, बहुत ही खुल करके बातें बताते हो कि आज मेरी लाइफ में ये हुआ, आज मेरे साथ वो हुआ, आज उसने ये किया, आज उसने वो किया, बहुत गॉसिप करते हो। लेकिन आजकल जो है आपके अंदर बहुत चेंज आ गए हैं। आप हर चीज़ को शेयर करने की बजाय जो है अपने अंदर ही रखने लग गए हैं। आपके पर्सन को ये रियलाइज़ हो रहा है कि शायद ये मेरी वजह से ही सब कुछ हो रहा है, कि मेरा पार्टनर जो मुझसे हर बात शेयर करता था आज वो अपने अंदर ही सब बातों को रखने लग गए हैं। और कहीं ना कहीं उनको ऐसा भी लगता है कि इनकी इंट्यूशन जो उनको बताती है उसी के हिसाब से ही आगे चल रहे हैं, ऐसा भी वो आपके पर्सन आपको देख रहे हैं। और आप काफ़ी नॉलेजेबल पर्सन हैं, आप जो है कोई टैरो रीडर भी हो सकती हैं, कोई काउंसलर भी हो सकते हैं, कोई रेकी हीलर भी हो सकते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। तो आप लोगों को दिशा दिखाती हैं, लोगों को गाइडेंस देती हैं, ऐसा भी मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। काफ़ी इंटेलिजेंट पर्सन है आप, लोगों में आपकी जो है पहचान है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और गाइज आपके पर्सन जो है उन्होंने जो है उस सिचुएशन को भाप लिया है और वो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि अभी आते होंगे तो होल्ड बैक करते होंगे, दो स्टेप आगे लेते होंगे और फिर तीसरे स्टेप में वो होल्ड बैक कर लेते होंगे, क्योंकि कार्ड बता रहा है। उन्होंने भी अपना जो है हार्ट चक्रा क्लोज कर लिया, आपने भी अपना हार्ट चक्रा क्लोज कर लिया। यहाँ पर इस टाइप की सिचुएशन मुझे नजर आ रही है कि जब आपकी लाइफ में ये सिचुएशन क्रिएट हुई, जब आपकी लाइफ में ये वाली सिचुएशन क्रिएट हुई, उसके बाद में आप दोनों ही बदल गए। ऐसा उनको लग रहा है कि इन्होंने तो अपना हार्ट चक्रा क्लोज कर लिया है, मेरे से बात भी नहीं करती हैं, ऐसा वो सोच रहे हैं। अब देखिए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि रातों की नींद हराम हो रही है, रातों को बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं कि ये सब क्या हो गया मेरे साथ में, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था अपने पर्सन के साथ में, उनको फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजरना पड़ा था। हो सकता है कि आपके मुंह पर दरवाज़ा बंद किया गया हो, आपको घर से निकाला गया हो, ऐसे भी मुझे स्थिति यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपने उसके बाद में जो है स्टैंड ले लिया अपनी लाइफ के लिए और आप, आप आगे बढ़ने लगे। मुझे यहाँ पर यह भी दिखाई दे रहा है कि इसका आपके पर्सन को बहुत मलाल है कि ये पर्सन जो है आगे निकल गया, मूव ऑन कर गया।
ठीक है, अब आपके पर्सन बहुत परेशान हो रहे हैं, वो ये सोच रहे हैं कि मुझे कैसे आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि जब भी वो कोशिश करते हैं हो सकता है कि उनकी फैमिली जो है नहीं मानती होगी, क्योंकि यहाँ पर सारी वाइब्स मुझे फैमिली की आ रही हैं कि उनकी फैमिली नहीं चाहती कि आपका और उनका रिलेशनशिप बेटर हो। वो ये सोच रहे हैं कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या कैसे स्टेप आगे लेना चाहिए, क्योंकि जब भी आप लोग बात करते होंगे तो बातों बातों में बहुत हार्श वर्ड का इस्तेमाल होता होगा, पास्ट को लेकर के आप लोगों में बहुत आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, इसी वजह से आपके पर्सन जो है रात दिन सोच सोच कर परेशान हो रहे हैं कि मुझे किस तरह से बात करनी चाहिए अपने पर्सन के साथ में, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और गाइज वो आपको कमिटमेंट देने की सोच रहे हैं, ऐसा भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि वो आपको कमिटमेंट देने की सोच रहे हैं कि मुझे अपने रिलेशनशिप को आगे ले जाना है, या कुछ के पार्टनर कोई गिफ्ट भी दे सकती है, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब देखिए, हमारे हाथ की पांचों उंगली बराबर नहीं होती है, ठीक है। अब ये मैंने गिफ्ट का नाम लिया, यहाँ पर तुरंत आएगा मैसेज, मैडम हमारे पर्सन तो कहीं गिफ्ट नहीं देते, आज तक तो दिया नहीं है, मैडम आपने तो ऐसे बताया था, मैडम आपने तो कॉल करने के लिए कहा था कि वो कॉल करेंगे पर आया ही नहीं कॉल। अब भाई मुझसे क्यों पूछते हो तुम? जो मेरी रीडिंग बताती है मैं वही बताती हूँ। तो सभी पांचों उंगली बराबर नहीं होती है, पांच इंसान पांच टाइप के होंगे। अब ये बहुत डाउन में है, ये इससे थोड़ा सा ऊपर है, ये उससे ऊपर है, ये उससे ऊपर है, ये इससे थोड़ा नीचे है, तो सबकी एनर्जी सेम थोड़ी हो सकती है। कोई तो बहुत रोमांटिक होता है, कोई बहुत रूडली बिहेव करता है अपने पार्टनर के साथ में, ठीक है, कोई इंटरेस्ट लेता है उस अपने पार्टनर में, कोई नहीं लेना चाहता है। अब बताओ सब टाइप की एनर्जी मैं एक साथ कैसे पिक करूंगी, ठीक है। तो जो एनर्जी सबसे ज्यादा स्ट्रांग होती है वो पिक हो जाती है। अब मेरे साथ उल्टा सीधा कमेंट करने की जरूरत नहीं है, अब आपको बुरा लगे तो लगे, ठीक है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि उनको ऐसा लगता है कि मैंने उनका दिल तोड़ा है और वो परेशान है, इसी वजह से मेरे से बातें छुपाने लगे हैं। और यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप बहुत ही रूड बिहेव करते होंगे, या आपकी फैमिली में जो है क्वीन ऑफ सोर्ड्स यानी कि किसी की मदर इन लॉ हो सकती है जिसकी वजह से ये सारे आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं, ये सारे सारे इशू हुए हैं, या किसी के फादर इन लॉ भी हो सकते हैं जिनकी वजह से उनकी लाइफ में प्रॉब्लम आई है। वो बात करना चाहते हैं, सारी चीज़ों को जो है सही करना चाहते हैं, शॉर्ट आउट करना चाहते हैं और आपको जो है वो कमिटमेंट भी देने की सोच रहे हैं। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि रिस्क लेना चाहते हैं, आपके साथ एक हैप्पी फैमिली बनाना चाहते हैं और आपको सपोर्ट करना चाहते हैं। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि उनकी तरफ से जो है कोई कॉल टेक्स्ट मैसेज भी आ सकता है, मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है। वो कम्युनिकेट भी कर सकते हैं, फिजिकली भी आ सकते हैं और कुछ के पार्टनर जो है कॉल टेक्स्ट मैसेज भी कर सकती हैं। अब जिनकी एनर्जी इससे मैच होती है उनके पार्टनर हो सकता है करते भी, क्योंकि कईयों के कमेंट आते हैं कि मैम आज हमारा जो है कॉल आया था, आज हमारे से जो है बात हुई थी हमारे पार्टनर की और काफ़ी टाइम बाद हुई थी। अब बताओ उनके घर में मैं क्या कहने जाती हूँ कुछ?
देखिए, वो आपके साथ में एक हैप्पी फैमिली बनाना चाहते हैं जिसमें ग्रोथ और स्टेबिलिटी हो, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। वो आपसे बहुत ही प्यार करते, मन ही मन बहुत प्यार करते, क्योंकि आप लोगों का स्ट्रांग बॉन्ड है। ये बॉन्ड बहुत ही स्ट्रांग है, अट्रैक्शन अटैचमेंट बहुत ज़्यादा है, चाहे वो आपको दिखाते नहीं है लेकिन ये बॉन्ड बहुत ही स्ट्रांग है, ठीक है। और वो आपको बहुत प्यार करते हैं। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि वो एक्शन लेने की सोच रहे हैं कि मुझे अपने Partner की तरफ जाना चाहिए और मुझे सब चीज़ों को ठीक करना चाहिए, क्योंकि पास्ट में मैंने ही बिगाड़ा था या मेरी फैमिली ने ही बिगाड़ा था सब कुछ, और अभी हमें सब कुछ ठीक करना चाहिए। उनको रियलाइज हो गया है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। आई होप गाइज ये रीडिंग आपको रेजोनेट हुई, रेजोनेट तो please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching. Till next video, take care, bye bye.